तो फाइनली एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। हम बात करेंगे जो शनि का अभी गोचर हो रहा है, शनि मकर में प्रवेश करने वाले हैं 12 जुलाई से। और मैंने आपको जो मेरा वक्री शनि वाला वीडियो था उसमें भी बताया था, तो मेष लगन वालों को इसका कैसा प्रभाव देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दो पॉइंट इस गोचर में निकल के आते हैं जो कि मकर में शनि आ रहे हैं। तो 12 जुलाई से 23 अक्टूबर 2022 तक जब वो मकर में रहेंगी तो वक्री स्थिति में रहेंगी और एक इनकी मार्गी स्थिति रहेगी। तो हम जनरली अगर देखें तो कुंडली में ये दो ही स्थितियां होती हैं, किसी की भी कुंडली हो, वक्री स्थिति और मार्गी स्थिति। तो दोनों ही स्थितियों के परिणाम आप लोगों को मिलने वाले हैं। इसके अलावा जो इस बार नक्षत्र है वो है धनिष्ठा नक्षत्र। तो धनिष्ठा नक्षत्र होने की वजह से आपका जो शनि है, अगर आपका शनि धनिष्ठा में है या फिर कोई ऐसा प्लेनेट आपका धनिष्ठा में है जिसकी आपको महादशा चल रही है या अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही है। इसके अलावा अगर आपका चंद्र यानी आपका चंद्रमा अगर धनिष्ठा में है तो ये जो अभी शनि का प्रभाव है ये मकर वाला, इसका जो प्रभाव है आपके ऊपर बहुत ज्यादा पड़ने वाला। और ऐसा गोचर है ये कि ये दोनों ही जो परिणाम है, दोनों ही प्रकार के जो प्रभाव है वो देने वाला है। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है सभी के लिए। तो हम बात करते हैं, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर जो है आपके लिए यहाँ लिख रखा है, तो अलग से यहाँ आप समझ सकते हैं। सैटर्न ट्रांजिट इन कैप्रिकॉर्न 12 जुलाई से 23 अक्टूबर तक और 23 अक्टूबर के बाद 17 जनवरी 2023 तक। तो ये जो पहले वाला है 12 जुलाई से 23 अक्टूबर, ये वक्री वाली स्थिति है। अब आपका जो शनि है वो है टेंथ हाउस में, लगन के अकॉर्डिंग टेंथ हाउस में वो ये जो गोचर हो रहा है। तो अब आपको जाना पड़ेगा थोड़ा पीछे और वो टाइम आप देखिए जब शनि ने मकर में प्रवेश किया था और उस समय से लेकर अभी तक का जो शनि का प्रभाव है कुछ ऐसा देखिए कि जो आपका पूरा नहीं हुआ है, आपका अधूरा रह गया वो ऐसा काम। तो यहाँ पर जनरली हम ये देख सकते हैं कि शनि टेंथ हाउस में, तो टेंथ हाउस से संबंधित मान लीजिए आपका प्रोफेशन है, आपका जॉब है, तो एक तो वो उससे रिलेटेड रिजल्ट हो गए। दूसरा यहाँ पर क्योंकि शनि धनिष्ठा नक्षत्र में रहने वाले, तो धनिष्ठा नक्षत्र से अगर आपका कोई भी प्लेनेट बैठा है धनिष्ठा में, या फिर आपको यहाँ पर क्योंकि धनिष्ठा नक्षत्र मेनली मंगल का नक्षत्र है, तो मुख्य रूप से आपका जो लग्नेश है वो खुद मंगल है। तो ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा मिक्स्ड परिणाम मिलने वाले हैं। और एक जो गुरु का गोचर हो रहा है मीन राशि में, तो शनि का जो दृष्टि है वो मीन राशि पे पड़ेगा, तो ऐसे में गुरु का जो प्रभाव है वो भी यहाँ पर आएगा। तो तीन जो प्लेनेट है मुख्यतः शनि का तो है ही यहाँ पर, इसके अलावा यहाँ पर गुरु का है और मंगल का। तो तीनों प्लैनेट में से अगर किसी की भी आपको महादशा या फिर अंतर्दशा चल रही है तो इनके जो मिक्स्ड रिजल्ट हैं वो आपको मिलने वाले हैं। अब जनरली अगर हम देखें तो रिजल्ट क्या रहने वाले हैं। देखिए अगर आप जॉब के पर्पज से कहीं फॉरेन जाना चाह रहे थे और आपका काम नहीं बना तो अब बनेगा मेष लगन वालों का। इसके अलावा आपको हेल्थ इश्यूज देखने, जब तक शनि वक्री है तब तक आपको कुछ हेल्थ इश्यूज भी आ सकते हैं। और इसके अलावा कहीं ना कहीं आपकी डिसीजन मेकिंग पावर है वो भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ से प्रभावित होगी। और निश्चित रूप से शनि बारहवें घर को देख रहे हैं तो कोई ना कोई कमी कर सकते हैं बारहवें घर को लेकर। और बारहवें घर से जुड़ा हुआ कोई भी आपका काम हो तो वहाँ पर आपको थोड़ा फोकस ज़्यादा रखना चाहिए। इसके अलावा विशेषकर जो फॉरेन सेटलमेंट वाले लोग हैं वो और जो लोग आर्टिस्ट हैं उनको इसका जो ध्यान है सबसे ज़्यादा रखना चाहिए। इसके अलावा मेनली टेंथ हाउस है तो आपको पता है कि प्रोफेशन में कोई बहुत बड़ा चेंज आप देख सकते हो। और लेकिन अभी क्योंकि शनि है वो वक्री स्थिति में रहने वाले 12 जुलाई से 23 अक्टूबर तक, तो ऐसे में 23 अक्टूबर तक आपका क्या होगा? देखिए, कोई पहले का काम है आपका अटका हुआ काम है वो आपका पूरा होगा। अगर आप विदेश जाना चाहते थे, विदेश में सेटल होना चाहते थे, अभी तक आपका काम नहीं बना तो वो बनेगा। इसके अलावा जो इनका मार्गी वाला काल रहेगा 23 अक्टूबर से 17 जनवरी तक, उसमें कहीं ना कहीं आप ज़्यादा तेजी से आगे बढ़ेंगे, यानी उसके जो रिजल्ट हैं काफ़ी ज़्यादा फास्ट रहेंगे। तो यहाँ पर इनका जो तीसरा एस्पेक्ट है वो पड़ रहा है आपके बारहवें घर पे, तो बारहवें घर को तो प्रभावित करेंगे ही करेंगे, साथ में ये आपके फोर्थ हाउस को बहुत ज़्यादा प्रभावित करेंगे, क्योंकि यहाँ पर इनकी सातवीं दृष्टि पड़ रही है। तो सातवीं दृष्टि पड़ने से आपके घर का सुख, आपका कोई निर्माण से संबंधित कार्य है, आप भवन निर्माण कर रहे थे या आप प्रॉपर्टी खरीद रहे थे, कोई भी ऐसा कार्य है उस पर इनका प्रभाव रहने वाला है। तो हो सकता है आपका अगर काम अटक गया था तो अब बन सकता है। तो ये कुछ महीनों का आपके लिए समय है। उसके बाद से फिर शनि कुंभ में चले जाएंगे, तो वो जनवरी 2023 में जाएंगे कुंभ में, और उसके बाद से अगर आपका कोई काम अटका हुआ है तो वो अटका हुआ रह सकता है। तो अभी आपको ऐसे कार्यों पर फोकस करना चाहिए जो आपके पहले से शुरू तो हो गए बट वो पूरे नहीं हो पाए। अब इनकी जो अगली जो दृष्टि है उसकी भी बात कर लेते हैं। तो इनकी अपनी उच्च की राशि पर दृष्टि पड़ रही है, जो इनकी दसवीं दृष्टि है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते थे 2020 के बाद, अब तक आपका बिजनेस ठीक से सेटल नहीं हो पाया, अब तक आपका जो काम है ठीक से नहीं चल पाया, तो अब आने वाले समय में शनि का ये जो गोचर हो रहा है उसमें आपको बहुत ही बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। अब शनि के इस गोचर में आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि शनि बैक आए हैं। बैक आए हैं तो पहले के जो काम आपने शुरू करके छोड़ दिए थे उन पर ज़्यादा फोकस करें तो आपको रिजल्ट ज़्यादा अच्छे से मिलेगा। और नए काम के लिए अगर आप मेहनत करेंगे तो हो सकता है आपको डिले भी हो या फिर वैसा रिजल्ट ना मिले। बट आप अपनी योजनाएं देखिए, आपने कोई ना कोई प्लान बनाया होगा, कोई ना कोई ऐसे आपने प्लानिंग जरूर की होगी जो आपकी सक्सेसफुल नहीं हुई, आपने उसको बीच में छोड़ दिया होगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
अब ये वक्री स्थिति में पहले वक्री रहने वाले, क्योंकि तो वक्री स्थिति में वही काम आपके ज्यादा जल्दी बनेंगे जिनको आपने अधूरा छोड़ा हो। इसके बाद ये जब मार्गी रहेंगी यानी 23 अक्टूबर के बाद, तो आपको काफी फास्ट रिजल्ट देंगे। तो उस समय भी आपके करियर को लेके कोई परिवर्तन हो सकता है या बिजनेस वाइज कोई भी परिवर्तन आ सकता है। इसके अलावा आपकी ये डायरेक्ट मैरिड लाइफ को भी प्रभावित करेंगे, तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपका जो रिश्ता है, आपकी जो मैरिड लाइफ है, उस पर भी इसका असर पड़ेगा। तो जिन लोगों की शादी नहीं हुई, मेष लगन वाले जो लोग हैं, उनकी इस समय मैरिज भी हो सकती है। इसके अलावा कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो उसके लिए भी अभी आप प्लानिंग कर सकते हो। इसके अलावा आपका फॉरेन से जुड़ा हुआ कोई बिजनेस है तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। इसके अलावा आपके पार्टनर की हेल्थ प्रभावित होगी, तो कहीं ना कहीं अपने पार्टनर की हेल्थ को लेके आपको थोड़ा सा यहाँ पर कॉन्शियस ज़्यादा रहना पड़ेगा। तो ये शनि के ओवरऑल रिजल्ट हैं। अब आपको शनि के इस गोचर में, शनि के इस प्रभाव को देखते हुए कौन सा उपाय ऐसा करना चाहिए जिससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिले। देखिए यहाँ पर तीन जो प्लेनेट हैं उनका प्रभाव है, तो आप तीनों प्लेनेट के ही कोई ना कोई ऐसा काम कर सकते हैं, कोई ऐसा उपाय कर सकते हैं। जैसे आप शनि के लिए, हो सकता है शनि के लिए आप अगर चाहें तो कोई भी ऐसी रेमेडी करें तो आप कुत्तों को खाना खिला सकते हैं। आप इसके अलावा आप शनि के लिए तेल का दीपक जला सकते हैं, सरसों के तेल का दीपक आप पीपल के पेड़ के नीचे हर शनिवार को, या फिर शनि मंदिर अगर पास में हो तो वहां भी आप हर शनिवार को जला सकते हैं। तो उससे आपके जो बैड इफेक्ट हैं कहीं ना कहीं कम हो जाएंगे। इसके अलावा जिनका, जिनको मंगल की चिंता है, यानी क्योंकि मंगल के नक्षत्र में, तो मंगल के लिए आप बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं या फिर हनुमान चालीसा भी करें तो भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा गुरु का अगर मैं आपको सिर्फ एक उपाय बता, में कहीं ऐसे किसी व्यक्ति को देखिए जिसको बहुत ज़्यादा जरूरत हो, वृद्ध जन जो लोग हैं उनको किसी प्रकार की आप सहायता कर दीजिए या उनको कोई ना कोई वस्तु दान में दे दीजिए जो पीले कलर की हो। इसके अलावा आपको पीला भोजन करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा शनि के इस गोचर में। तो मुख्य रूप से जो शनि है उनका भी प्रभाव आपके फोर्थ हाउस पे पड़ रहा है और जो गुरु है उनका भी प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि गुरु आपके फोर्थ हाउस को देख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आप इस तरह से देख सकते हैं कि गुरु का प्रभाव और शनि दोनों का ही प्रभाव है, तो कहीं ना कहीं जिनकी शनि की या फिर गुरु की दशा रहेगी तो उनको फॉरेन के बहुत ज़्यादा चांसेस मिल सकते हैं इस समय में, या फिर आप बिजनेस वाइज देख रहे हो तो बिजनेस का भी आपको कोई ऐसा चांस मिल सकता है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर ध्यान से देखना होगा और आपको ये जो गोचर हैं दोनों ही, वक्री वाला और मार्गी वाला, दोनों ही गोचर में काफ़ी अलर्ट रहना है, क्योंकि आपको कुछ पेंडिंग जो काम रहे हैं उनके रिजल्ट बहुत ही फास्ट मिलने वाले हैं। तो आप अपने काम पर फोकस कीजिए, अपने जो भी प्रोफेशन आपका उस पर फोकस कीजिए और बचे हुए कामों को बहुत जल्दी पूरा करने की कोशिश कीजिए, जिससे आपके ये जो रिजल्ट हैं शनि के वो आपको अच्छे से अच्छे रिजल्ट मिल सकें और आप बिल्कुल संतुष्ट हो सकें। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।